हेलो तो स्वागत है आप सबका टीम सर में बात करने वाले हैं आज के लिए वापस से t10 मुकाबले की जो कि रहने वाला है ECS T10। ठीक है, अब रहेगी बारह बजे मैच की हेडलाइन और टीम है यहाँ से Zagreb warrior versus Zagreb assassin, जो कि कल का मैच भी आपने देखा होगा कहीं ना कहीं सेम था, बट इस मैच में थोड़े से और स्टैट्स और कौन कौन से प्लेयर ले सकते हो, क्या playing 11 हो सकती है, वो सारी चीज़ें देखने वाले हैं। क्योंकि कल तो जो देखा था वो स्टैट्स थे, बट वो मैच कहीं ना कहीं अबेंडन हो गया फिर बाद में, तो आज वापस से खेला जाएगा। अब इस मैच के रिलेटेड वैसे क्या टीम बना सकते हो आ, तो वो ज़रा बातें कर लेते हैं, और कौन सी टीम आज के लिए स्ट्रॉन्ग है और कौन सी जीत सकती है उसके हिसाब से बनाएंगे तो और ज़्यादा बढ़िया बनेंगे। नहीं तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो। बाकी चलते हैं ज़रा मैच के ऊपर, स्किप मत करना क्योंकि देखो ऐसा है कि आठ दस मिनट की वीडियो बनती है t10 की, अब बहुत ज़्यादा मैं इसमें एक्स्ट्रा वो डाल नहीं सकता ज़बरदस्ती का बीस मिनट बना के, तो दस मिनट की रहता तो स्किप नहीं करना, पूरा देखना। अब देखो बात करें मैच की तो बारह बजे मैच की हेडलाइन है Zagreb assassin versus Zagreb warrior. Zagreb में होगा ही मुकाबला, लेडोस्ट क्रिकेट ग्राउंड यहाँ पे जो है रहने वाला है। बाकी एक और चीज़ इंपॉर्टेंट कि Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, अब इनके लास्ट मैच की playing 11 क्या रही थी, पहली बात तो ये कि इन्होंने मैचेस खेले भाई तीन और एकदम बढ़िया इनका रहा हालचाल, जहाँ पर इन्होंने एक जीत लिया और अगर दूसरी टीम बात करूँ ज़ैग्रेब वॉरियर की, उनसे जीता नहीं गया, तो वाली चीज़ है। तो कहीं ना कहीं देखो ऐसा है कि ज़ैग्रेब असैसिन्स एक स्ट्रॉन्ग टीम है दूसरे वाली टीम के कंपैरिजन में। अब उसके अलावा इनकी playing 11 क्या रही थी, playing 11 में नौशाद बाबू है जो कि सात मैच 562 रन 140 का एवरेज था। उसके बाद में जवाहर दानीकुला, ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा और कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनने वाला है। इवन नौशाद बाबू भी यहाँ से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और जिस तरीके की सामने वाली टीम की बॉलिंग है, चांसेस है कि आपको वापस एकदम बढ़िया ताबड़तोड़ बैटिंग करता हुआ नजर आ सकता है। उसके बाद में यहाँ से योगेश बेलागी है, फोर्टी थ्री मैचेस में पाँच सौ दो रन है, बीस का एवरेज है, बॉलिंग ज़्यादा नहीं कराता है, सिर्फ एज अ बैटर ही कहीं ना कहीं कंसिडर करके चलना है इसको कि भाई सिर्फ आपको बैटिंग से पॉइंट दे सकता है, बट टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेगा तो फिर ठीक है। इंपॉर्टेंट यहाँ से रहने वाले हैं अपने तीनों ही प्लेयर्स। बाकी फिर आती है ऐसी लाइन जहाँ पर रिकॉर्ड्स इन प्लेयर के देखने को नहीं मिलते हैं, जिसमें कि सरुण दास है, आशिक प्रसाद है। अब इनके बारे में बात करेंगे, टेंशन ना लो, रिकॉर्ड नहीं है तो ज़रा रिसेंट फॉर्म और बॉलिंग करते हैं कि नहीं करता है वो चीज़ें देख लेंगे। तो यहाँ से सरुण दास, आशिक प्रसाद, उसके बाद में सागर नेपाली, राजवंत सिंह रहेंगे। Then यहाँ से रमेश बालू है। इनके कोई भी ऐसा रिकॉर्ड वगैरह देखने को नहीं मिलते हैं क्योंकि पहली बार t10 में खेल रहे हैं। ठीक है, उसके बाद में यहाँ से नाइजल विंसेंट है, बाईस मैच में इन्होंने रन तो नहीं बनाए बट विकेट भी नहीं लिए। बाईस में सिर्फ दो ही मैच में बॉलिंग किया, एक विकेट निकाला है, राइट आर्म पेस बॉलिंग करता है। उसके बाद में सूरज वाडेकर है, इनकी तरफ से जो बॉलिंग है वो कल के दिन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रही थी जो मैच इन्होंने खेला था। ठीक है, बाकी तो क्योंकि अबेंडन हो गए थे इनके मैच, बट जिस मैच में इन्होंने बॉलिंग की थी वो काफ़ी सही बॉलिंग थी एंड विकेट्स वगैरह इनको आज के लिए भी मिल सकते हैं। तो रिकॉर्ड ऐसा सच नहीं है बट जिसने बॉलिंग देखी उनको पता होगा, जैसे कि मेरे को। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट सूरज वाडेकर रहने वाला और उसके बाद में आपको बरेल देखने को मिल जाता है, बरेल या बारल आपको दोनों में से एक नाम देखने को मिल जाएगा, दोनों इसी के।
अब रिसेंट फॉर्म क्या रही? रिसेंट फॉर्म का अगर बात करें तो नौशाद बाबू देखो एक मैच तो बैटिंग आई नहीं क्योंकि कंप्लीटली वो मैच अबंडन हुआ था ना, बैटिंग ना बॉलिंग किसी का कुछ नहीं हुआ। बट बाकी के दो दो मैचेस थे उसमें रन देखने को मिले थर्टी टू एंड ट्वेंटी टू। अब जो आप ब्रैकेट में देख रहे हो ना स्कोर ये है कि ये तो है इस t10 का स्कोर जो नॉर्मली आपको लिखा हुआ दिख रहा है ना, ये तो है इस t10 का। बट जिनके भी कुछ पहले वाले रिकॉर्ड्स भी हैं, जैसे कि रिसेंट में भी एक दो महीने में उन्होंने मैचेस खेले और रन बनाए हो, तो वो आपको फिर ब्रैकेट में देखने को मिलते हैं। जैसे कि इन्होंने अभी थोड़े टाइम पहले मैचेस खेले थे, one thirty three and seventy seven की परियाँ खेली थी, तो कहीं ना कहीं पता तो लगता है कि बैट्समैन तो खतरनाक है। उसके बाद में ऐसा जवाहर दानीकुला, ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा। कल के दिन भी इसने यहाँ से बॉलिंग भी कराई थी, बैटिंग भी की थी। रनों की अगर बात करें तो भाई एक मैच में थर्टी सिक्स, एक मैच में थर्टी फाइव रन थे, तो कहीं ना कहीं एज एन ऑलराउंडर तो यहाँ से जवाहर दानीकुला भी रहता है और एक पोटेंशियल सीवीसी ऑप्शन भी ये दो, दोनों ही खिलाड़ी रहेंगे, नौशाद बाबू भी और से जवाहर भी। बाकी एक मैच में उन्होंने बॉलिंग की थी, जीरो विकेट थे, बाकी एक में और की जीरो विकेट थर्टी सिक्स थर्टी फाइव। उससे पहले भी इनका एक रिसेंट फॉर्म है दो मैचेस का, जहां पर जीरो रन एक विकेट और उन्नीस रन एक विकेट देखने को मिलता है। योगेश बेलागे एक ही मैच में बैटिंग आई थी, सत्रह बनाए, बाकी दो में इनकी बैटिंग थी नहीं। सरुण दास की भी दो मैच में बैटिंग नहीं, एक में बैटिंग इन्होंने की थी जिसमें इन्होंने अट्ठारह रन बनाए थे। और उसके बाद में यहाँ से आशिक प्रसाद है, अब रिकॉर्ड आपने देखा था नहीं, बट रिसेंट फॉर्म कुछ ऐसा है कि इन बैटिंग एक रन था और साथ साथ इन्होंने बॉलिंग से एक विकेट निकाला था। तो ये तो है कि आपको जो है जवाहर दानीकुला हो गया, आशिक प्रसाद हो गया, ये आपको बॉलिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। वैसे ये टीम ना बॉलर्स कुछ ज़्यादा ही यूज़ करती है, बट कुछ जो मेन मेन है जो बॉलिंग कराने के हाई चांसेस रहेंगे आज के लिए भी, उनके मैं बता देता हूँ आपको। तो आशिक प्रसाद हो गया, जवाहर दानीकुला हो गया, उसके बाद में सागर नेपाली है, इन्होंने दो मैच तो ऑब्वियसली बैटिंग कुछ आई नहीं थी, बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं, एक मैच बॉलिंग की थी, विकेट थे इनके नाम जीरो। उसके बाद में यहाँ से राजवंत सिंह है, जीरो विकेट, बैटिंग नहीं, और एक मैच और था जिसमें जीरो विकेट थे। एक यहाँ से राजवंत सिंह है जो आपको ज़्यादातर बॉलिंग कराता हुआ आज के लिए भी नज़र आ जाएगा, ठीक है, तो बॉलर सेक्शन में पिक कर सकते हो। Ramesh Balu right hand bat off break bowler, दो मैच तो कुछ नहीं था बट एक मैच में जीरो विकेट इनके नाम भी। उसके बाद में नाइजल विंसेंट की बात करें, इन्होंने भी एक मैच में बॉलिंग की थी जिसमें जीरो विकेट थे। उससे पहले के दो मैचेस और हैं जहां पर इन्होंने तीन और जीरो रन बनाए हुए हैं, उन मैचेस में बॉलिंग इन्होंने नहीं कराई थी। जैसा मैंने आपको बताया कि ना तो इसका बैटिंग से कुछ ज़्यादा खास स्कोर है और ना ही इन्होंने बॉलिंग से ज़्यादा कुछ किया हुआ है। उसके बाद में ऐसा सूरज वाडेकर एक ही मैच खेला था या दो विकेट निकाल दिए थे सीधे, तो हाई चांसेस है आज के लिए भी दो ओवर कराता हुआ नजर आ जाए। और उसके बाद बरेल है जिसने बॉलिंग की थी, जीरो विकेट। तो और पिछले मैच में किस किस ने बॉलिंग कराई, तीन को छोड़ के सबने कराई थी, नौशाद बाबू, योगेश बेलागे और सरुण दास, ये दोनों बॉलिंग कराते नहीं है। नौशाद बाबू के भी वो कमी चांस रहेंगे बॉलिंग कराने के, बाकी जितने लोग हाथ घुमा सकते थे सबने ट्राई कर ली बॉलिंग। अब आज के लिए आज के लिए जवाहर दानीकुला हो गया, आशिक प्रसाद हो गया, राजवंत सिंह हो गया, सूरज वाडेकर हो गया, बरेल हो गया, ये तो आपको कराते हुए नजर आ जाएंगे। बाकी डिपेंड करता है कि भाई किसको कितने रन पड़ रहे हैं, ठीक है, उस हिसाब से। बाकी इनके बेंच प्लेयर के स्टार्ट्स आप देख सकते हो, ज़्यादा है नहीं, बट कुछ कुछ खिलाड़ी है जो इनकेस अगर खेलते हैं तो बिल्कुल आप ले सकते हो, जैसे कि जैसे कि यहाँ से क्रिस्टी ओब्रायन हो गया, अमाल कृष्णा हो गया, उसके बाद में यहाँ से हरिप्रसाद सती देवी, ये तो अगर खेलता है तो डेफिनेटली एक सीवीसी ऑप्शन बनेगा। उसके बाद में नसीम खान भी एक डिसेंट ऑप्शन है और अरुण साथियान की बात की जाए इन्होंने बॉलिंग से ठीक ठाक किया हुआ है। बाकी सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो पहली बार t10 खेलने वाले, ठीक है। ये तो हो गए यहाँ से ज़ैग्रेब असैसिन्स की तरफ से, ट्राई करना इन्हीं की तरफ से आप ज़्यादा प्लेयर ले पाओ। और अगर दूसरी टीम की बात की जाए जो कि है ज़ैग्रेब वॉरियर्स, तो इधर से अगर देखा जाए तो अभिषेक अवस्थी है, उनतीस मैच 114 रन, विकेट निकाले इन्होंने छः तेरह मैच में बॉलिंग करते हुए। और उसके बाद में यहाँ से संदीप सिंह, कोई रिकॉर्ड नहीं है। वेदरान जान को पैंतीस बॉल है, सॉरी पैंतीस मैचेस है, रन तो नहीं है, सेवेंटी सिक्स ही है। विकेट्स की बात करें तो डेफिनेटली विकेट्स इन्होंने निकाल रखे पच्चीस मैच में इकतीस। और उसके बाद में एलन मैकडैलनिक है, बाईस मैच में रन तो इनके नाम भी नहीं है, बट ग्यारह मैचों में बॉलिंग करते हुए छः विकेट है। और उसके बाद में पीटर बोस्नेक है जो कि इकतीस मैच है सिक्सटी थ्री रन है, दो मैच में बॉलिंग करते हुए दो विकेट है। ओवरऑल ना बैटिंग ना बॉलिंग कुछ ज़्यादा खास नहीं किया। उसके बाद में यहाँ से रंजीत भरती रिकॉर्ड नहीं है, सुनवार का भी कोई यहाँ से रिकॉर्ड जो है देखने को नहीं मिलता है। Then Rifat भी नहीं है। वीरेंद्र सिंह है जिन्होंने चार मैच में पाँच विकेट जो है वो निकाल रखे हैं, तो ये तो आपके लिए एक पोटेंशियल बॉलर यहाँ से निकल कर आ जाता है। अंकित खड़का की बात की जाए कुछ नहीं, और यहाँ से इबुद फारूकी जो है, इबाद फारूकी जो है, इनका भी कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं रहता है। और ये टीम का जो परफॉर्मेंस था वो बड़ा ख़राब रहा था कल के दिन में। खराब कैसे रहा? क्योंकि देखो इन्होंने जो अपना सबसे रीसेंट मैच, मतलब कि जो सबसे लास्ट मैच इन्होंने दिन का खेला था, उसमें इन्होंने रन बनाए थे तकरीबन अस्सी नब्बे के आसपास, और या शायद थोड़े से उससे कम ही थे, एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं है। बट इन्होंने वो ओवर, इन्होंने जो वो टारगेट था ना वो कितने ओवर में सोचो कंसीड कर दिया होगा, मतलब रन दे दिए होंगे तीन दशमलव चार ओवर में मैच ख़त्म। इतनी बढ़िया बॉलिंग की थी इनके बॉलर्स ने। जहाँ पर बॉलिंग की किसने थी? अंकित खड़का और यहाँ से वेदानंद जानको और अभिषेक अवस्थी, इन तीन बॉलर्स ने बॉलिंग की थी और मैच ख़त्म। <laughs> इतनी बढ़िया बॉलिंग इन्होंने कराई कि एकदम मैच जल्दी जल्दी करके ख़त्म, घर चले गए। अब बाकी देखो रिसेंट इनका कैसा है, इन्हें इधर से अभिषेक अवस्थी है जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कराएंगे, तो कहीं ना कहीं फिर वो इंपोर्ट लिस्ट में तो आता है। हालांकि उससे पहले का भी इनका परफॉर्मेंस है जिसमें ज़ीरो और एक बनाए हुए है, बट यहाँ t10 की बात है तो यहाँ तो बॉलिंग करा रहा है। और उसके बाद में संदीप सिंह है, इन्होंने बैटिंग कुछ ज़्यादा खास की नहीं, एक मैच में चार रन थे, एक मैच में इनके नाम सिर्फ दो ही रन थे, एक में इनकी बैटिंग नहीं क्योंकि वो मैच अबंडन था। और वेदरान जानको की बात की जाए, दो मैचेस तो कुछ नहीं था, बट एक मैच दो रन जीरो विकेट, हालांकि परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहा, बट जैसा आपने रिकॉर्ड में भी देखा ठीक ठाक है। वेदरान जानको बैटिंग बॉलिंग डिसेंट कर सकता है, तो एक टीम में लेने लायक आपके पास में ऑप्शन तो है ही। उसके बाद में एलन मैकडैलनिक है, एक मैच में बैटिंग आई थी, रन बनाए थे इन्होंने तीस, उससे पहले भी इनका रिकॉर्ड हालांकि अवेलेबल है, वहाँ उतने ज़्यादा रन देखने को नहीं मिलते हैं, बट यहाँ शुरुआत काफ़ी अच्छी रही है, तो थोड़ा एक प्रॉमिसिंग ऑप्शन आपके पास में रहता ही है टीम में रखने के लिए। उसके बाद में यहाँ से पीटर बोशनैक है, खराब फॉर्म यहाँ भी जारी था, दो ही रन बना पाए। रंजीत भरती की बात की जाए कुछ नहीं, ये ऐसे प्लेयर थे जिनकी तीनों मैचेस में साथ में इसका भी नाम शामिल कर दो, वीरेंद्र सिंह का, इन्होंने बॉलिंग कराई नहीं आज के लिए, वैसे कराता हुआ आपको नजर आ सकता है, क्यों? क्योंकि भाई इतने तीन में ही खत्म हो गया था, वीरेंद्र सिंह की बॉलिंग आती बाद में, जहाँ तक मैच पहुंचा नहीं। तो आज के लिए अगर पहले बॉलिंग करेंगे तो चांसेस है आपको वीरेंद्र सिंह बॉलिंग करता हुआ नजर आ जाएगा।
आप उससे पहले का रिकॉर्ड देखोगे इनका तो जीरो रन दो विकेट, दस रन जीरो विकेट है। और उसके बाद में यहाँ से अंकित खड़का एक मैच बॉलिंग कराई जीरो विकेट, और उसके बाद में इबुद फारूकी की तो बॉलिंग ही नहीं आई, आ, कराई आई नहीं बोल सकते हैं। और इधर से आज के लिए आपको बॉलिंग करता हूँ कौन नजर आ जाए, कोई कल तो तीन ओवर में ख़त्म हो गया था, सॉरी तीन ही बॉलर के साथ मैच ख़त्म हो गया था। चल भाई तीन ही बॉलर के साथ, बट आज के लिए कौन? अभिषेक अवस्थी, वेदरान जान को, अंकित खड़का तो आपको बॉलिंग कराते हुए नजर आ जाएंगे। एक बॉलर यहाँ से वीरेंद्र सिंह रह सकता है, एक बॉलर यहाँ से इबुद फारूकी रह सकता है, ठीक है। बाकियों के ज़रा बॉलिंग करने के चांसेस मैं बोलूँगा कि यहाँ से थोड़े कम ही बनने वाले हैं। इनके बेंच की बात की जाए तो बेंच में तो भाई आपको इनकी तरफ से भी कुछ ऐसे एक दो प्लेयर हैं जिनको ले सकते हो। रिकॉर्ड हालांकि इस टीम से मैं बोलूँगा कि ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं, बट कुछ एक दो प्लेयर है जैसे कि सचिन चुग है जो डेफिनेटली एक डिसेंट ऑप्शन बनता है, साजिद खान एक यहाँ से डिसेंट ऑप्शन है। रती रतीना सामी की बात करें तो ये तो एक मैच शुरू होने से पहले लोगों के सबके कैप्टन वाइस कैप्टन थे, बट सिर्फ टीम में लेने के लिए, सीवीसी के लिए मत करना। तो ये दो तीन खिलाड़ी ऐसे हैं जो इनकेस अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट है। और साथ में वैसे एक नाम ये भी है क्रेसमर केकेस का, बट इनके खेलने के चांसेस मेरे को लगता है थोड़े से कम ही रहने वाले हैं। बाकियों के रिकॉर्ड्स आप जो है स्क्रीन पोस्ट करके अगर देखना चाहो तो बड़ी आराम से मैं बोलूँगा कि देख सकते हो, ठीक है। क्योंकि अगर मैं एक एक करके बताने गया, इवन जिनके रिकॉर्ड्स है भी नहीं तो फिर वो वीडियो ज़बरदस्ती का वो पंद्रह सत्रह मिनट का हो जाएगा, फ़ायदा नहीं है। आ, बाकी ये तो सारे के सारे ऐसे हैं जिनके रिकॉर्ड्स है ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं है, पहली बार ये t10 खेलने वाले सारे के सारे। अब एक बार टीम की और बात कर लेते हैं कि भाई इन्हीं रिकॉर्ड्स के साथ में आके टीम बनी कैसे और किस किस को रखना है। तो यहाँ से टीम में मैंने यहाँ से देखो दास को रखा है, अवस्थी है, बेलागे है, मैकडनलिक को पिक किया, विंसेंट है, उसके बाद बाबू है, विंसेंट को आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद में जैन को, वीरेंद्र सिंह प्रसाद हो गया, वाडेकर हो गया, और यहाँ से डैनी कोला, जिसमें कि दो जो सबसे ज़्यादा एक सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन थे, एक तो नौशाद बाबू, एक यहाँ से डैनी कोला। बाकी वाइस कैप्टन के लिए वेदांत जान को भी, वेदांत जान को भी यहाँ से एक वीसी ऑप्शन है, बट t10 के हिसाब से अगर देखा जाए तो फिर थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन ये रहेगा, क्योंकि t10 में मोस्टली ECS T10 में स्पेशली क्या होता है कि ज़्यादातर ऐसे को ही बनाना चाहिए जो बैटिंग बॉलिंग अच्छा कर रहा हो, ज़्यादा अलग हट के रिस्क नहीं लेना चाहिए। स्पेशली स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में चाहो तो बिल्कुल कैप्टन कर देना चाहिए इसको, बट स्मॉल लीग के हिसाब से देखा जाए तो यही दोनों आज के लिए रहेंगे। और चाहो तो सीवीसी थोड़ा उल्टा भी कर सकते हो, नौशाद बाबू जो है सिर्फ बैटिंग करेगा, ये बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा। तो जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। और हाँ, ग्रैंड लीग के लिए अवस्थी भी आपके पास में एक अच्छा ऑप्शन है सीवीसी करने के लिए, सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए। तो जाती है फिलहाल के लिए वीडियो, एंड पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी कर देना। और साथ ही साथ गिव अवे का सवाल ऐसा है कि t10 में देखो गिव अवे का सवाल रखें क्या, ठीक, बट फिर भी अब गिव अवे है तो सवाल रख देते हैं। तो कुछ ऐसा है कि आपको बताना है आज के लिए जो है सबसे ज़्यादा जो फैंटेसी पॉइंट स्कोर है वो कौन कर सकता है, मतलब सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट्स किस खिलाड़ी के होंगे, आपको बस उसका नाम लिखना है। बस नाम वो लिखना जो फैंटेसी ऐप्स में पूरा दिया हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि शॉर्ट नेम आप लिख देते हो कि एन बाबू आप लिख दो तो फिर काम नहीं चलेगा, तो पूरा नाम लिखना। फैंटेसी ऐप्स में देख लेना क्या नाम है, अदरवाइज़ यहाँ भी देख सकते हो, यहाँ भी मैंने लिखे हुए थे, ठीक है, सारे के सारे। तो यही है बस आज के लिए गिव अवे क्वेश्चन। अब मल्टीपल कमेंट्स मत करना, पहली बात तो लोग आजकल गिव अवे के मल्टीपल कमेंट्स कर देते हैं, बार बार आप जवाब देते हो, एक बार अभी दे दोगे, एक बार Playing11 आने के बाद में दोगे आ, कि मेरा प्लेयर नहीं खेल रहा था जो मैंने पहले लिखा था, तो फिर डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। इसीलिए आजकल जो गिव अवे विनर्स है वो थोड़े से कम बनते हैं, ठीक है, क्योंकि होता ही नहीं है, कोई जीत ही नहीं पा रहा है, जब कितने सिंपल सिंपल पूछता हूँ मैं तो। बट ठीक है, अब तुम दे देना जवाब जैसे भी तुम्हारा मन हो, बट कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना और साथ साथ Telegram Channel भी ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टाइटल है क्लिक करना है और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन कर लेना। बाकी चलो ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द। और नेक्स्ट वीडियो आएगी शाम के टाइम में सात आठ बजे के तकरीबन सी पी एल की, ठीक है, तो वो भी देख लेना। चलो bye bye, all the best इस मैच के लिए।